प्रदेश के अर्दिसेनिक बलों के मुद्दों को लेकर एक्स पेरा मिलेटरी फोर्सेज माट्रीरी स्पल्प्फिर एस्सेशन के लेकर प्रतिनेधी मंडल ने राज़िपाल राजेंदर विश्वना थाल लेकर से राजभवन में मुलाकात की और क्यापन सुंपा जिसमें प्रदेश में अर्दिसेनिक कल्यान बोर्ट के गठन करने के साथ ही जवानों के शहीद होने पर उनके परीजनों को एक करोड देने के मांग की साथी में प्रदेश के सभी जिला स्तर पर भी अर्दिसैनिक के लिए अलग से डिस्पेंसरी खोलने और पेंशन देने का आग रेखिया गया एसोसेशन के महा सच्छिव रण्विर सिंग ने कहा कि देश की सुरक्षा में अर्दिसैनिक बलो का बहुत बड़ा योगदान है लेकिन सेना की तरह उन्हें सुविधाएं नहीं मिल पा रही है आई दिन देश की सुरक्षा करते हुए जवान शहीत हो रही है लेकिन उन्हें इस तरह की सम्मान श्रनक राशी नहीं मिल पाती है जिससे उसका और उसके परिवार का भरन पोशन हो सके आज अर्दिसैनिक एसोसेशन द्वारा राज्यपाल राज्यिंद्रनाथ से मुलाकात की गई और उन्हें मागो को लेकर एक ग्यापन भी सौपा गया जिसमें राज्यपाल से प्रदेश में अर्दिसैनिक कल्यान वोट के गठन करने को कहा गया है ताकि सेवानी वृत ऐवन शेहित परिवानों की पैंशन पुनरवास ऐवन कल्यानकारी योजनाओं को लागू हो सके शेहित परिवानों को मिलने वाली साहता सम्मान राशी को एक करोड करने की गुहार लगाई ताकि जिस जवान ने देश के लिए वलिदान दिया है उसके परिवार के भरन पोर्षन में उप्रुक्त मिली सम्मान राशी सहयक सिद्ध हो सके रजे सरकार का आप करा अपने देखा सेजी कल्यान बोड हैं ठोर सैना के लिए बड़े भाई हमारे लेकिन अर्द सैना आठेи अधुरे ठगे से शुद्धां से महरूम हम चाहेंगे कि डि स्टिक लैवल पे अर्द सैना कल्यान बोड का घठन हमें महाम Patri equipped कि हमने का सीजी अचस डिस्पेंसरी ओनली सिम्ला में हमारे तो रिमोट एरिया किता बड़ा है माचल तो हम चाहेंगे कि डिस्टिक वाइज सीजी अचस डिस्पेंसरी बनाई जाएं ताके परामिलिटी के जवानों को परिवारों को जो सरद की चाक चौबन चौक सी कर रहें चौकीदारी कर रहें आई टीबीपी के जवान येस बीए सब के धतकते वो जो जासल मेर बाड मेर में सीजी अर्पी तो आई दिन सहीद होते रहते हैं तो अर्द सैनिक एक तो हम पूर्ण सैनिक है तो हमने गुजारिस की है कि सर्डिस्टिक लेवल पर उसका गठन होना चाहिए सीजी अर्ट डिस्पेंसरी का और ये बहुत बड़ी बात है महा महिम बोले हैं कि आप वेटरंस हैं आप बहुत अच्छा लगा आप जवानों की आवाज बन रहे हैं अब देखी ना संसत को तो हमने बचाया 2001 अतंकी हमला हुआ अगर CRP ना होती तो संसत नहस्तान बूठ हो दियाती तो हमसे क्या भूली कि जवानों की पैंसल बन कर दी सरकार महीं उन्होंने केंद्र सरकार की अगरीपत योशना का भी विरोध करते वे कहा की केंद्र सरकार द्वारा सेना में ठेकेदारी प्रथा शुरू करना दुरभा के पुरन है देश की सुरक्षा के साथ समझोता नहीं किया चारा चाहिए सरकार चार साल के लिए अगरीपत के तहट युवाओं को भर्ती कर रही है जब की छै महीने इनको कदमताल में ही निकल जाएगे उन्होंने केंद्र सरकार से सेना में नियमित रूप से ही भर्ती करने की सलादी है भाई ये तो बहुत गलत है कि भाई ठेकेदारी जो है सरदों पर भी सम्विदा पर आ गई ठेकेदारी पर था ये गलत है एक जवान आएगा वो छह मेने तो कदमताल करने में लग जाएगे छह मेने उसको छुटी चली जाएगी उदर से आचंकी आगे पाकिस्तान की तरफ से तो जान उसमें शादत दूँ या ना दूँ क्योंकि उसकी शादी हुई है या होने वाली है उसको चार साल के बाद किक मार के भाहर कर देंगे साथ तो वो तो चिंता में रहेगा हम चाहेंगे किंद्रिय सुर्क शाबलों में ये चीजे सरद पे ये नहीं होना चाहिए पर्मानेंट होना चाहिए साथ ताके हम अब सेना पर्मुक तो वो तो सरकार के उसमें हैं लेकिन मैं तो और्दस हैंनी कूँ मैं CRPF से रिटायर हूँ और हम नहीं चाहेंगे कि चाइना बॉर्डर पे चार साल के बच्चे को वहाँ पे चार साल के लिए लगा दे पर्मानेंट होना चाहिए ताके हमारी सरदों के साथ खिलवार नहीं होना चाहिए साथ ये बहुत जलू है निश्पक्षियों का पलटवार साथ ही इलाके के निश्पक्ष लोगों की निश्पक्ष राय भी हर हफ्ते केवल लाइफ डाइन्स टीवी पर आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिपनी करना चाहे तो हमें भेज़े अपना वीडियो ब्यासी एकसो अठान में 00003 या ब्यासी एकसो अठान में 00004